खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं अपना सबसे भरोसेमंद चैनल India time 24 news. भारत में कोरोना वायरस के प्रवेश से हड़कंप मच गया है। कोरोना वायरस के पॉजिटिव केस दूसरे देशों के साथ-साथ भारत में भी पाए जा चुके हैं। बीते दिनों एक केस दिल्ली और एक केस तेलंगाना में पॉजिटिव मिला था। अब इटली से आए 15 टूरिस्ट में कोरोना वायरस पॉजिटिव पाए गए हैं। एम्स ने इस बात की पुष्टि की है। हालांकि इन सभी को अलग-अलग रखा गया है, उनके सैंपल की जांच की जा रही है और सभी को छावला के आईटीबीपी कैंप में शिफ्ट किया गया है। 3 मार्च की शाम से ही इन्हें आइसोलेशन वार्ड में रखा गया था। इटली के इस ग्रुप का कहना है कि कुल 21 में से 15 लोगों को कैंप में लाया गया है जो पॉजिटिव पाए गए थे। वहीं गौतम बुद्ध नगर के जिलाधिकारी ने कहा कि इनमें से 6 लोगों का सैंपल टेस्ट किया गया पर वो नेगेटिव आया, लेकिन इन्हें 14 दिन के लिए अलग रखा जाएगा। अगर लक्षण नजर आते हैं तो उनका फिर से टेस्ट किया जाएगा। इस मामले में सरकार और प्रशासन दोनों नजर बनाए रखे हुए हैं। इटली के जिस पर्यटक में कोरोना वायरस पाया गया है वह दिल्ली से बस से जयपुर पहुंचा और फिर आगरा तक पहुंच गया। राजस्थान सरकार ने केंद्र सरकार को इसकी जानकारी दी है और कहा है कि दिल्ली में एयरपोर्ट पर इनकी स्क्रीनिंग नहीं की गई। इटली से बड़ी संख्या में भारतीय भी जयपुर लौटे हैं, जिनसे बातचीत में उन्होंने बताया कि दिल्ली एयरपोर्ट पर उनकी स्क्रीनिंग नहीं की गई। कोरोना का असर ईरान में भी देखने को मिला है। कोरोना वायरस के बढ़ते कहर और उसके प्रसार को रोकने की कवायद दुनिया के कई देशों में चल रही है। चीन के बाद कोरोना का सबसे ज्यादा असर ईरान पर देखने को मिला है और उसने अपने यहां की जेलों में से वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए चौवन हजार से ज्यादा कैदियों को अस्थायी तौर पर रिहा कर दिया है। इस बीच ईरान के 23 सांसद कोरोना वायरस से संक्रमित हैं। अब जरा सुनिए देश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने इस अंतर्राष्ट्रीय बीमारी पर क्या कहा है।
सारे देश के लोगों को केवल हमारा ये कहना है कि इस संदर्भ में पहली बात तो कोई हम किसी तरह के पैनिक सिचुएशन में ना पड़ें। आप सबके माध्यम से भी लोगों को ये कहना चाहते हैं कि कोई भी हमें ऐसा सिम्टम, कोई भी ऐसी रिलेटेड हिस्ट्री लगती है, कोई बुखार का सिम्टम है, कोई अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का गले का ख़राब होना है, सोर थ्रोट है, ज़ुकाम इत्यादि होता है, रेस्पिरेटरी डिफ़िकल्टी होती है, इन सब चीज़ों की तो वेयर एवर इन डाउट तो सिस्टम के साथ संपर्क करें। हमारी जो टेलीफोन लाइन है उसके ऊपर कोई भी क्वेरी कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जो है ख़ासकर जो पर्सनल हाइजीन वगैरह है जो बार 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 एम्फेसाइज़ किया जाता है, और हम लोग थोड़ा और भी ज़्यादा एक्सटेंसिवली जो है ये जो सारे वैसे तो जितने भी टूल्स हैं उनका इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन और ज़्यादा एक्सटेंसिवली लोगों को हम लोग एडवाइज़ करेंगे कि भाई जो हाइजीन इत्यादि की प्रिकॉशंस हैं और हाथ की सफाई रखना, हाथ को मुंह तक ना ले जाना, आंखों तक ना ले जाना और कम्युनिटी के अंदर जो है किस प्रकार का हमारा बिहेवियर हो सकता है उसके बारे में ध्यान रखना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखें और जहाँ भी कहीं हमें कोई भी संदेह की गुंजाइश लगती है तो वहाँ सिस्टम को ज़रूर सूचित करें।
और अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि इस संक्रमण से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए। भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor C M Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में। और ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। पूरे विश्व के स्वास्थ्य संगठन कोरोना वायरस के प्रति जागरूकता फैला रहे हैं। सही मायने में इस बीमारी से डरने की बजाय इससे लड़ने की जरूरत है। कुछ प्रिकॉशंस के जरिए हम इस पर जीत पा सकते हैं। कोरोना वायरस से बचने के लिए हाइजीन बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। अपने आसपास साफ सफाई का पूरा ख्याल रखें। अच्छे से हाथ धोने के लिए साबुन या सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। इसके बाद हाथों को करीब 20 सेकंड तक अच्छे से स्क्रब करें। हाथ धोने के बाद किसी साफ कपड़े से पोंछें या ड्रायर से हाथों को सुखाएं। खांसने के दौरान टिश्यू मुंह पर रखें और फिर उसे कवर्ड डस्टबिन में फेंक दें। किसी अन्य व्यक्ति के छींकने या खांसने पर भी अपनी सुरक्षा के लिए टिश्यू का इस्तेमाल करें। किसी बाहरी व्यक्ति से हाथ ना मिलाएं। यदि ऐसा करते भी हैं तो तुरंत हाथों को अच्छे से धोएं। फलों और सब्जियों को खाने से पहले उन्हें अच्छी तरह धोएं। बाजार से लाकर सीधे सब्जियों को खाने की गलती ना करें। आप सभी को कोरोना वायरस से इतना भयभीत होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। कुछ लोगों का भ्रम है कि इस बीमारी के लगने से मौत हो जाती है। बता दें, इस संक्रमण से मरने वालों का आंकड़ा काफ़ी कम है। पूरी दुनिया में इससे मौत का रेशियो सिर्फ 2% है। भारत में इसकी सिर्फ एक शुरुआत है। हम सब सरकार के साथ मिलकर इस बीमारी का खात्मा कर सकते हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India time 24 news. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।